हलो दोस्त, रेलवे लाइप यूटूब चैनल पे आपका स्वागत है हलो दोस्त, रेलवे एलपी टेक्निसियन पेच्छा एक अभली का ठारा में बधाई और सुख कामना है जिसमें परविजनल पेच्छा एलपी के लिए और टेक्निसियन के लिए भी आईटियाई और किस्जियम का परविजनल पेच्छा एक अगया है जिसमें एक और बधाई है कि इसमें वेटिंग लिस्ट को सामिल किया गया है साथ में ये भी बता दिया गया है कि ये result क्या है supplementary है जैसा कि मैंने पहले ही बताया था कि जगर waiting list से लिया जाएगा उसको result का नाम replacement panel या supplementary दिया जाना चाहरे है कई सारे RRB नहीं करते हैं तो कुछ वीवर का ये आता है comment कि आप जो बताये थे वो गलब था अगर RRB नाम नहीं देता तो उनकी problem है लेकि रूल करता है जैसे waiting list क्लियर होगा परविजनल पैनल को नाम change करना होगा तो इसमें total candidate का नाम है 263 और ये RRB कौन सा है तो यहाँ पे देखेंगे तो RRB हमारे पास आमादाबाद है और आमादाबाद में आप कितना seat खाली है और जो candidate analysis में विश्वास करते हैं उनके की ये channel welcome करता है और detail आपको सारा seat भाई share करेंगे यहाँ पे लेकिन पहले देखना हमारा करतब बनता है कि ये RRB पे result कहा आया है तो RRB हमारे पास आमादाबाद में खुल रखा हूँ इसमें नीचे की तरफ अस्ट्रॉल डाउन करेंगे अस्ट्रॉल डाउन करते ही ये आएगा एक अबली कठारा इसमें पहला result आप नीचे की तरफ देखेंगे तो केवल ELP का था जो आपका ELP के लिए कटेगर दूपा था दुद्रा result के टर्म में आया था तो Various Post of Technician का आया था और आज के डेट में देखिए Supplementary Result for ELP और Various Post of Technician ऐसा नाम क्यों दिया गया है क्योंकि इसमें Waiting List का भी सामिल किया गया है तो इसलिए इस result को Supplementary दे दिया Purvisional Panel हटा किया यही रूल है और यही रूल होर होनी चाहिए थी इसके डिटेल में अगर देखें तो एक लाइन में हमां करका हैं तो यहाँ पे जो पैनल आया है तो टोटल ELP का Post टोटल जोड़े 365 Technician अगर जोड़े तो 862 यह टोटल है इसमें से अभी तक टोटल देखेंगे 851 Complete हो चुका है तो 851 Complete होने की स्तिती में अगर आप देखते हैं तो अभी भी का सकते हैं करीब करीब यहाँ पे टोटल 376 Open है सब के लिए इसमें यहाँ डाटा के तरह में देखना चाहेंगे तो आपका डाटा यहाँ पे है डाटा का रिजल्ट यहाँ पे आचुका है 16 तारिक यह 16 तारिक डेट आपके पास सामने होगा और रिजल्ट में हर पैनल का अलग काटेगरी है काटेगरी भाई देखेंगे 40 पेज का रिजल्ट है डेट देख लिजिएगा 16 आट निस जिसमें सप्लेमेंटरी रिजल्ट है कुछ ऐसे है जिसमें कोई क्वालिफाई नहीं किया है काटेगरी नमबर साथ ऐसे ही बहुत सारे काटेगरी है जिसमें कोई भी कंडिडेट सुटेबल नहीं है या सीट खाली गया है वो भी RRB ने इंडिकेट कर दिया है तो यहाँ पे डेट आपका 16 दस का है पहला पैनल कहां आया था तो 16 साथ का दूजरा पैनल 16 आट का और तीसरा पैनल 16 दस का दूजरा पैनल जो टेकनिसियन का आया था उसमें टोटल टेकनिसियन का ही केबल पोष्ट था 玩टटकल टेकनिसियन देखेंगे तो 31 का था और फ़र्ड पैनल जो आया आए इसमें 263 लोगों का नाम आया था टोटल अगर आप जोड़ देते हैं यह हो जाता है, आट सो एकासी कंडिडेट, जो बारासो सताइस एलपी टेकनिशियन वेकेंसी में से घटा देंगे, तो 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 तीन सो चेतर कंप्रीट हो जाता है, अब एक एक इसमें देखिएगा तो बहुत सारे कंडिडेट को नाम सिफ्ट हुआ है, यानि देखिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं O, B, C, A, C, H, T, कंडिडेट, इंप्लाइंडेट को एक कंडिडेट सिफ्ट किये हैं, सारा UR में इतने कंडिडेट सिफ्ट किये हैं, 28 और 12, 40 कंडिडेट UR में सिफ्ट किये हैं, इसकी भी डिटेल यहाँ पर दी हुई है साथ में और डिटेल देखना चाहेंगे, तो हर पैनल में कुछ न कुछ नया है यहाँ देखिए, रिजल्ट में एक रिजल्ट भी धेल्ड है, जिसको भी फाइनल नहीं किया गया है, वो भी है और डिटेल देखेंगे, तो एक एक कर के नीचे की तरफ सारा डिटेल देते गया है, हर कटाईगी क्या अब इतनी पेज देखने से अच्छा है कि एक साथ आप एक सलाइड में देख ले, तो सलाइड आपके लिए लेकर आए है, वो सलाइड यहाँ लेबल है इस सलाइड में देखेंगे, तो पूरी पैनल का डिटेल मेरे पास सब लेबल है तो सबसे पहले उन काटाईगरी की बात कर लेते हैं, जिसमें कोई भी कंडिडेट क्वालिफाई नहीं किया है काटाईगरी नमबर 121, 149, 144, 154, 177, 189, तो सबसे पहले इस काटाईगरी का देख लेते हैं, एलपी की कंडिशन पहला पैनल में 217 और इस पैनल में 105 लोगों का नाम, जोनों जोड दीजिएगा, तो जोडने के बाद आपको बसता है, जो वेकेंसी आई है, 365 की वेकेंसी है, उसमें से इतने लोगों का नाम आ चुका है, यानि कादे की 321 के करीब आ गया है, तो कादे यहां पे 22 सीट के आसपा सोर खाली है, यह जोड दीजिएगा, 17, 5, 21 होता है, और 21, 321 और 365 कोस्ट है, जो बच्चा हुओ, अभी वेकेंट है, वेकेंसी लेने के बाद भी, उसमे बाद काटेगरी नंबर 25 में 5 लोगों का नाम आया है, पहले 19 लोगों का आया था, दोनों मिला दीजिएगा, तो यह आता है, 24 और टोटल है, 65 कोस्ट, बाकी सारे खाली यह भी है, जो पैनल 3 या 4 में आगे आएगा, उसके बाद काटेगरी नंबर 31 में 12, 16, पैनल 2 में और पैनल 3 में 12 लोगों का आया है, यानि जो लिजिएगा, तो यहां पे आजाता है, 28 और कोस्ट कितने है, 29, एक सीट खाली है, 31 में, अगर 35 की बात कीजिएगा, तो 58 पोस्ट है, 35 पहले और दूसरे में 20, यानि 55 लोगों का नाम आ गया है, 3 लोगों का नाम खाली है, 47 नंबर काटेगरी में 28 पोस्ट है, 11, 22 लोगों का नाम आ जाएगा है, 48 नंबर में देखिएगा, तो यहां पे 8 पो साथ नंबर काटेगरी में 8 पोस्ट है, 8 पोस्ट का नाम पैनल में आ चुका है, उसके बाद TRD काटेगरी 52 का देखेंगे, तो TRD 52 काटेगरी में आप देखेंगे, तो यहां पे 22 पोस्ट के लिए 17, 25 लोगों का पैनल में नाम आ चुका है, TRD PSI में 4 पोस्ट में 3 लोगों का नाम आचुका है उसके बाद TRD 54 का देखिएगा तो 44 कोस्ट है और यहां से देखेंगे तो यहां पे 40 लोगों का नाम आचुका है यानि 4 पोस्ट अभी भी वेकेंट है सैति कैटेगरी नंबर 59 34 कोस्ट के लिए मात्र 7 लोगों का पैनल में नाम है 64 के लिए 628 लोगों का नाम है कैटेगरी नंबर 62 में उसके बाद अगले कैटेगरी नंबर 65 में देखिएगा तो दो पोस्ट के लिए एक लोगों का इन पैनल में नाम है तो उसके बाद हम 65 नंबर में देखेंगे तो दो पोस्ट के लिए एक का नाम है 66 नंबर कैटेगरी में टोटल पोस्टों क संक्या 106 है और यहां पर पैनल में देखिए जाता हूं असी लोगों का नाम आया है तो बाकी अभी 26 पोस्ट खाली है उसके बाद 84 नंबर काटेगरी में 12 पोस्ट के लिए 3 लोगों का पैनल में नाम है यहां भी आप देखेंगे तो टोटल कर दे तीन 9 उसके बाद अगला ह है 104 नंबर काटेगरी 57 में 57 काटेगरी 57 नंबर कोस्ट है जो आपका multiple skill feeder के नाम के पोस्ट है 104 में से आपका 17 लोगों का नाम आया है बाकी खाली है उसके बाद power electrical वाला में 117 नंबर काटेगरी 5 पोस्ट के लिए एक पैनल है represent and air conditioning 126 काटेगरी नंबर में 11 लोगों का पैनल में नाम आया है जबकि पोस्टों के संक्या 16 है तो 5 खाली है 134 signal technician जो PCM के लिए है इसमें अगर देखेंगे तो टोटल 92 और 27 दोनों पैनल मिला दें तो यहां पे आता है 7 दोनों नोदेगार 119 लोगों का नाम है और टोटल पैनल में जो जगह मिली थी 119 सी थी टोटल में टेली कम्मूनिकेशन में 134 और 741 आया है और एक ताली सी पोस्ट है इसके अलावा पैनल 2 में एक और पोस्ट की आई है वो कोई नहीं आई है और टोटल मिला के technician की यहां देखेंगे list में तो आपके पास आता है 263 उसके बा अब पैनल के detail में बात करना चाहेंगे तो LP की यहां पोस्टों की detail अगर आप जानना चाहेंगे तो 365 है technician की 862 है और टोटल 1227 है 1227 में 851 लोगों का नाम आल चुका है अगर इसे कर देंगे तो 376 बचता है अगर 22 यहां से कम कर देंगे तो 354 पोस्ट ITI technician की बच्ची हुई यहां दीख रही है technician का जिसमें से बहुत से लोग NEC है not eligible candidate बहुत सारे category में है जिसमें कोई भी candidate जो 40%, 30% और 25% का criteria था उतना marks भी नहीं लह पाया जिसके कारण से वो पोस्ट खाली के चला गया और कई सारी category में यह भी था कि जिसमें आप देख सकते हैं part B तो यहां part B का भी issue रहा जिसमें 35% नहीं score लाए जिसके कारण से पोस्ट NEC चला गया है और part A में LP और plus कहेंगे तो TCM technician का cut up हाई गया जिसके कारण से ITI technician वाले पोस्ट का बहुत सारे candidate का clear हुआ होगा और अभी भी आने व बbες लिसमें कम今日トत Woods her तो खोस्ट का किया जिसमें का आने जिसमा5 को और रहँ है je रहां कुट सब्किना, यहां कि एष भी oर्त किता।